हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, हिंदी व्याकरण के अंतर्गत हम लोग शब्द और शब्दों का वर्गीकरण को पढ़ रहे हैं। मैंने आप लोगों को बतलाया है कि शब्दों का वर्गीकरण के चार आधार हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये चार आधार कौन-कौन से हैं। पहला है अर्थ के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण, दूसरा है रचना के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण, तीसरा है उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण और चौथा है रूपांतर के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण। तो ये जो वर्गीकरण के चार आधार हैं, इनमें से मैंने अर्थ के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण और रचना के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण से संबंधित वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है। तो जिन बच्चों ने इस वीडियो को नहीं देखा है वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ पर मैंने शब्द और शब्द के वर्गीकरण से संबंधित तीन वीडियो का लिंक दे दिया है। आप लिंक को क्लिक करें और तीनों वीडियो को खूब अच्छी तरह से देखें। आज मैं जिस विषय को लेकर आई हूँ वह है उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण। यह आपके परीक्षा के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसीलिए इसे पढ़ना आपके लिए अत्यंत ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। शब्दों का वर्गीकरण उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर। तो देखिए, उत्पत्ति या स्रोत के आधार पे जो शब्दों का वर्गीकरण है वो कितने भाग में है? पांच भाग में है। देखिए, पहला तत्सम शब्द, दूसरा तद्भव शब्द, तीसरा देशज शब्द, चौथा विदेशज शब्द, पांचवा है संकर शब्द। यहाँ पर देखिए तालव्य श नहीं है, दंत स है, इसे ध्यान रखिएगा। तो उदाहरण, एक एक उदाहरण भी है यहाँ देखिए, जैसे तत्सम शब्द, तत्सम में अग्नि अगर है, तद्भव में वही अग्नि क्या बन गया? आग बन गया है। देशज शब्द सुंदर है, विदेशज शब्द का उदाहरण खूबसूरत है और संकर शब्द यानी रेलगाड़ी। संकर शब्द का अर्थ होता है दो तरह के शब्द मिले हो, दो भाषा के शब्द आपस में मिले हुए होते हैं, उसे ही कहते हैं संकर शब्द। जैसे एक उदाहरण के तौर पर मैं सिर्फ इसे बता देती हूँ। जैसे रेल क्या है? अंग्रेजी का शब्द है, किंतु गाड़ी जो है हमारा देसी भाषा का शब्द है। तो दो भाषा का शब्द मिलकर क्या बन गया है? रेलगाड़ी। बाकी को मैं बाद में आप लोगों को समझाऊंगी। देखिए, अब चलिए तत्सम शब्द को समझते हैं। देखिए, तत्सम, खूब ध्यान से देखिए। ये जो शाब्दिक अर्थ, तत्सम का शाब्दिक अर्थ बताने के लिए मैंने तत्सम शब्द को दो भागों में तोड़ा है। देखिए, तत् और सम, यानी तत्सम में दो शब्द का योग है, तत् सम। तो तत् का क्या अर्थ होता है? देखिए, उसके, यानी उसके माने किसके? संस्कृत के। खूब ध्यान दीजिएगा इस बात पर। तत् यानी उसके, उसके का अर्थ माने संस्कृत के, और सम माने समान। तो यानी इसका अर्थ क्या निकला शाब्दिक अर्थ? उसके समान, यानी संस्कृत के समान। अर्थ क्या आया मेरे सामने? संस्कृत के समान। तो ये तो स्पष्ट हो गया कि तत्सम शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? संस्कृत के समान। अब परिभाषा देखते हैं। देखिए, तत्सम शब्द संस्कृत के हैं और मौलिक रूप में बिना परिवर्तन के हिंदी में प्रयुक्त होते हैं। तो तत्सम शब्द क्या हो गए? संस्कृत के शब्द हैं। तत्सम शब्द किसके हो गए? तत्सम शब्द संस्कृत के हैं और मौलिक रूप में, माने अपने मूल रूप में बिना परिवर्तन के, जब कोई शब्द मूल रूप में बिना परिवर्तन के प्रयोग हो रहा है तो वहाँ पर वो तत्सम शब्द है। तो इसका प्रयोग हम लोग कहाँ कर रहे हैं? हिंदी में कर रहे हैं। यानी हिंदी में हम लोग कुछ शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं जो कहाँ से आए हैं? संस्कृत से। एक नंबर। दूसरा नंबर है, उसके मौलिक रूप में कोई परिवर्तन हम लोग नहीं ला रहे हैं, यानी वो जैसे हैं वैसे ही हिंदी में उसका प्रयोग करेंगे, उसका रूप कहीं बदलेंगे नहीं। मौलिक माने मूल रूप, जो उसका ओरिजिनल रूप है, जिसको कहते हैं ना ओरिजिनल, ऐसे शब्द को तत्सम कहेंगे। तत् माने उसके यानी संस्कृत, और सम माने समान यानी संस्कृत के समान, यानी जो शब्द संस्कृत में जैसा है उसी शब्द को वैसे ही हिंदी भाषा में प्रयोग करेंगे, कोई चेंज नहीं होगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा, तभी वह तत्सम शब्द है। उदाहरण देखिए, बहुत से उदाहरण हैं, किंतु यहाँ पर मैंने कुछ उदाहरण को प्रस्तुत किया है। देखिए, जैसे सूर्य, मानव, उच्चारण, कल्पना, क्षितिज, छंद, झंकार, धूप, नख, फल, संगीत, भय, मधु, रंग, रजत, शाप, ख्याति, ऋषि, ऋष्या, औचित्य इत्यादि। और सत्तर प्रतिशत शब्द जो है हमारे हिंदी भाषा में संस्कृत के हैं। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा। दूसरा देखिए, तद्भव।
तद्भव का शाब्दिक अर्थ क्या है देखिए, इसे भी तोड़कर देखते हैं, तद और भव। तो तद माने हो गया उससे, तत् माने उसके, और तद मतलब उससे, तो किससे? संस्कृत से। भव मतलब उत्पन्न, यानी किससे उत्पन्न हुआ है? संस्कृत से उत्पन्न। तत्सम में संस्कृत के शब्द जैसा ही था, यहाँ पर संस्कृत से उत्पन्न हुआ है। तो परिभाषा क्या है कि जो शब्द संस्कृत से आए हैं परंतु कुछ रूप परिवर्तन के बाद ही हिंदी भाषा में स्वीकार हुए हैं, वे तद्भव शब्द कहलाते हैं। तो देखिए यहाँ पर परिवर्तन की बात हो रही है ना, कि परिवर्तन के बाद यहाँ पर संस्कृत के शब्द का रूप परिवर्तन हुआ है, उसके बाद उसका प्रयोग हिंदी में हुआ है। और तत्सम में हम लोगों ने क्या देखा? बिना परिवर्तन, और यहाँ पर क्या है? परिवर्तन के बाद। ये दोनों अंतर को समझिए। तत्सम में बिना परिवर्तन की और तद्भव में परिवर्तन के बाद हिंदी में प्रयोग किया जाता है, वही है तद्भव। अब ये परिवर्तन क्यों हुआ? समय के अनुसार, परिस्थिति के अनुसार कुछ शब्द बदल जाते हैं। उदाहरण से देखिए, ये तद्भव है, ये तत्सम है। देखिए तद्भव में आग, वही अग्नि है तत्सम में। अग्नि बदल के क्या बना? आग। ठीक इसी तरह से देखिए, तद्भव में अकेला, तत्सम में क्या है? वही एकल। तद्भव में दही, किंतु संस्कृत में हम लोग क्या कहते हैं? दधि। हम लोग तद्भव में जीभ कहते हैं तो संस्कृत में वो जिह्वा है। तद्भव में कपूर है तो तत्सम में कर्पूर है। तद्भव में आठ है तो तत्सम में अष्ट है। तद्भव में धरती है तो तत्सम में धरित्री है। तद्भव में भालू है तो तत्सम में भल्लुक है। यानी यानी ये जो तत्सम शब्द हैं, ये तत्सम शब्द ही क्या किए हैं? रूप बदलकर यहाँ पर प्रयुक्त हो रहे हैं। ये तत्सम का ही रूप है, लेकिन परिवर्तन के बाद का रूप है। तो उम्मीद करती हूँ कि तत्सम और तद्भव आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए देशज शब्द। देशज से आप तो समझ रहे हैं, देश माने अपना ही देश, यानी देशज शब्दों का संबंध संस्कृत भाषा से नहीं है, यानी इसका संबंध हमारे देश से है, देशज से। तो देशज उन शब्दों को कहते हैं जो बोलचाल तथा देश की अन्य भाषाओं से ग्रहण किए गए हैं। यानी देशज शब्द से ये तो बोध हो गया कि संस्कृत से इसका संबंध नहीं है, लेकिन देश में बोली जाने वाली जो भाषाएं हैं, जो बोलचाल की जो बोली है, उससे इसका संबंध है। जैसे लकड़ी, पगड़ी, पेट, खिचड़ी, कटोरा, कौड़ी, खिड़की, डिबिया, लोटा आदि।
तो ये सारे शब्द जो हैं संस्कृत के नहीं हैं, ये हमारे देसी बोलचाल की भाषा में ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अब चलिए विदेशज शब्द। विदेशज से भी आप समझ रहे हैं ये कहाँ के शब्द हैं, विदेशी भाषा के। तो देखिए, विदेशज उन शब्दों को कहते हैं जो किसी विदेशी भाषा से हिंदी में आए हैं। यानी हमारे हिंदी भाषा में विदेशी भाषा के शब्द आ चुके हैं, ग्रहण किए गए हैं। इसके पीछे भी एक इतिहास है। हम सभी जानते हैं कि हमारे भारतवर्ष में प्राचीन समय से विदेशियों का आक्रमण होता रहा है। हमारे देश में विदेशियों ने अपना अधिकार जमाया, कब्जा जमाया, प्रभुत्व स्थापित किया और उनकी भाषाएँ भी यहाँ पर व्यवहार में लाई गई। तो इससे क्या हुआ कि हमारी हिंदी भाषा ने विदेशी भाषा के शब्दों को ग्रहण करके अपने शब्द भंडार को समृद्ध बना लिया। यहाँ एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, हिंदी का शब्द भंडार इतना विशाल क्यों है? अगर आपसे यह सवाल पूछा जाए तो आप यही बात कहिएगा कि हिंदी भाषा ने कभी किसी भाषा से परहेज नहीं किया है, किसी भी भाषा के शब्दों को अपनाने में भी परहेज नहीं किया है। जैसे हम लोग देखें ना, गंगा नदी, गंगा जब आगे बढ़ती है अपने प्रवाह के साथ, तो गंगा क्या सिर्फ अकेले बढ़ती है? अकेले नहीं बढ़ती है ना, उसके चारों तरफ से असंख्य नदी की धाराएँ गंगा में मिलती जाती हैं और गंगा उन सारे नदी के जल को लेकर के आगे बढ़ते हुए कहाँ जाकर मिलती है? अथाह समुद्र में। तो ठीक इसी तरह से हिंदी का जो शब्द भंडार है वह भी एक अथाह समुद्र की तरह है। हिंदी भाषा में विभिन्न भाषाओं के शब्दों को हम लोग देखते हैं। तो कौन-कौन सी भाषाएँ हैं, यहाँ पर मैंने कुछ भाषाओं के शब्दों का उल्लेख किया है, उसे मैं बतला देती हूँ। देखिए उदाहरण देखिए, फारसी में खुदा, सरकार, गुलाब, अरबी अल्लाह, शैतान, तस्वीर, तुर्की तोप, कुर्ता, कैंची, चाकू, पश्तो पठान, जापानी रिक्शा, चीनी चाय, अंग्रेजी में कमांडर फीस डिग्री, पुर्तगाली अचार, काजू, कमीज। ये तो मैंने यहाँ पर सिर्फ थोड़ा सा उदाहरण के लिए आप लोगों को समझाया है। आप व्याकरण की किसी भी पुस्तक को ले लीजिए, वहाँ पर आपको हिंदी के शब्द भंडार मिल जाएंगे। आप एक बार उस पुस्तक को अच्छी तरह से पढ़ लीजिए। यदि आपको कहीं नहीं मिलेगा तो आप मुझसे कहिएगा, मैं आप लोगों को उसका पीडीएफ उपलब्ध करा दूँगी। तो यहाँ एक कितनी महत्वपूर्ण बात है कि हम लोग अचार हमेशा खाते हैं। जब भी खाना अच्छा नहीं लगता, कोई सब्जी अच्छी नहीं लगती, तो हम लोग क्या खाते हैं? अचार ले लेते हैं ना, कि तो ये अचार शब्द जो है पुर्तगाली का है। सोचिए कितनी आश्चर्य वाली बात है ना। हम लोग कहते हैं रिक्शा, ये रिक्शा शब्द कहाँ से है? जापानी से है। देखिए कितना आश्चर्य लग रहा है ना। देखिए हम लोग कमीज कहते हैं, ये कमीज़ भी हमारा शब्द नहीं है, ये कमीज़ भी किसका है? पुर्तगाली का है, लेकिन हिंदी ने इसे अपना लिया है और ये हिंदी के बन गए हैं। तो इस तरह से विदेशी शब्दों का भी प्रयोग हमारे हिंदी भाषा में मिलता है। पांचवा देखिए संकर शब्द। वे शब्द जो तत्सम या तद्भव तथा विदेशज शब्दों के मेल से बने हैं या दो विदेशज शब्दों के मेल से बने हों। जैसे हिंदी और फारसी को मिलाकर क्या बना है? देखिए घुड़सवार, राजमहल। हिंदी और अंग्रेजी को मिलाकर बना है रेलगाड़ी, लाठी चार्ज। देखिए रेल यहाँ पर हिंदी का है, लाठी यहाँ हिंदी का है। घोड़ा, घोड़ा शब्द से घुड़ शब्द आया है, राजा शब्द हिंदी का है। अंग्रेजी और फारसी देखिए फोटो साज, हंटरगंज, आप समझ ही रहे हैं कि अंग्रेजी का कौन सा शब्द है। अंग्रेजी और तुर्की, हाफ कुर्ता। अरबी और फारसी, आतिशबाजी, नमक हराम। तो इसे कहते हैं संकर शब्द। तो उम्मीद करती हूँ कि उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर मैंने शब्दों का वर्गीकरण जिस रूप में आपके समक्ष प्रस्तुत किया है वह आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि कहीं कुछ समझने में दिक्कत हुई हो तो आप मुझसे बेहिचक बिना संकोच के प्रश्न पूछ सकते हैं। मैं हमेशा से आपके हर सवाल का जवाब देती आई हूँ और देती रहूँगी। तो वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर तो अवश्य करें क्योंकि यह पाठ बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय-समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।